हाँ भाई, आज हम लोग आपका टॉपिक थर्ड यानी चैप्टर थर्ड स्टार्ट करेंगे। इससे पहले ऑलरेडी दो चैप्टर्स को हम करा चुके हैं। पहला चैप्टर था रियल नंबर्स और दूसरा था पॉलिनोमियल्स। आज स्टार्ट होने वाला है linear equations in two variables. तो ये टॉपिक का नाम है linear pair, linear equation, equation in two variable. अब यहाँ पर कुछ नए नए वर्ड तुम्हें देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहला वर्ड है हमारा लीनियर, क्योंकि सबसे पहले हम टॉपिक कोई भी पढ़ते हैं तो उस टॉपिक का हमें जरूर मालूम होना चाहिए कि इसका क्या मीन्स है। लीनियर, तो लीनियर होता है an algebraic expression having degree as one. कोई भी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन जिसकी डिग्री वन होगी उसे क्या बोलेंगे? लीनियर। इसके बाद आता है हमारा इक्वेशन। वैसे इक्वेशन तो तुम लोग छठवीं सातवीं क्लास से पढ़ना स्टार्ट हो जाता है, परंतु आज तक तुमने इसका एक्चुअल मीन्स नहीं समझा कि इक्वेशन क्या होता है। Equation is a mathematical statement, equation is a mathematical statement in which some variables और some constants is equal to some variables और constants is known as equation. अब वर्ड आता है हमारे यहाँ वेरिएबल। वेरिएबल और एक वर्ड होता है कांस्टेंट। तो वेरिएबल क्या है? Which mathematical quantities are changeable is known as variable. इसी प्रकार constant, which mathematical conditions, which mathematical quantities are not changeable is known as constant. तो देखिए लीनियर, पहले वर्ड क्या लिखना है तुम लोग को? लीनियर। तो लीनियर की डेफिनेशन मैं एक बार पहले भी बोल चुका हूं और फिर भी आप अपनी जो भी नोटबुक तैयार कर रहे हैं उसमें जरूर लिखेंगे। लीनियर क्या बताया था कि an algebraic expression having degree as one is known as linear. तो यहां पर मैं एग्जांपल दे रहा हूं, तो लीनियर में कोई भी ले सकते हैं आप लोग। अब देखिए यहां x की पावर देखनी है हम लोग को, डिग्री क्या होती है? The highest power of the variable is known as degree. तो यहां पर जो हमारी डिग्री है वो क्या है? वन। इसलिए ये इक्वेशन हमारा क्या होगा, सॉरी इक्वेशन क्या है? लीनियर। ये क्या है? जो भी अल्जेब्रिक एक्सप्रेशन है वो लीनियर है। इसके बाद इक्वेशन, इक्वेशन की डेफिनेशन में जो मैंने बताई है वो आप लोग को जरूर नोट करना है। Equation is a mathematical statement in which some variable और constants is equal to some variable और कॉन्स्टेंट्स, और you can say equation is a mathematically statement in which some variable और कॉन्स्टेंट्स आर इन्वॉल्व्ड, ये भी बोल सकते हैं। यहां पर जैसे मैंने कोई भी एग्जांपल लिया, x plus two is equal to two और फोर, कुछ भी लिख सकते हो, कोई भी एग्जांपल दे सकते हो। तो ये क्या है, इनके बीच इक्वल साइन आ गया, वही हमारा इक्वेशन है। एक वर्ड आया हमारा वेरिएबल।
वेरिएबल। वेरिएबल की भी डेफिनेशन मैंने बताई कि which mathematical quantities are changeable is known as variable. जैसे हमने कोई भी लिया एग्जाम्पल में एक्स ले लिया, वाई ले लिया, कई बार हम इक्वेशन सॉल्व करते हैं तो एक्स की वैल्यू हमें कुछ अलग मिलती है और दूसरा हमने सॉल्व किया तो हमें कुछ डिफरेंट वैल्यूज मिलेंगी। इसके बाद कांस्टेंट। कांस्टेंट क्या है? Which mathematical quantities are not changeable is known as constant. Example के तौर पर जैसे टू है, भाई यहाँ आप Sophia Public School में पढ़ रहे हैं तो भी इसको टू ही पढ़ेंगे, अगर कोई टोक्यो में पढ़ता है तो भी टू ही है, तो इसकी वैल्यू कोई भी चेंजेबल नहीं है, इसलिए क्या है हमारा कांस्टेंट। तो यानी आप दूसरे वर्ड में ये कह सकते हो जितनी भी हमारी क्वांटिटीज़ हैं, मैथमेटिकल क्वांटिटीज हैं, वो सब क्या हैं, वो कांस्टेंट है। जो काउंटिंग नंबर्स हैं या नेचुरल नंबर्स हैं, आप उन्हें इस प्रकार बोल सकते हैं। इसके बाद ये तो हमारा चैप्टर से रिलेटेड था कि हमें मेन चीज़ हमें चैप्टर पे आपको मालूम होना चाहिए कि ये इनका क्या मीन्स है। अब इसमें जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है कुछ इक्वेशन सॉल्व करने के मेथड्स हैं, उन मेथड्स को देखना है। तो सॉल्व the equations, अब इसके कई सारे मेथड पढ़ेंगे। एक आएगा हमारा ग्राफिकल मेथड, इधर क्या होगा ग्राफिकल मेथड, ग्राफिकल मेथड। इसके बाद आएगा हमारा अल्जेब्रिक मेथड्स। तो अल्जेब्रिक में अल्जेब्रिक, अल्जेब्रिक मेथड हमारे तीन प्रकार के पढ़ेंगे यहाँ टेंथ क्लास में, होने को तो कई सारे होते हैं पर यहाँ तुम्हारे स्टैंडर्ड में केवल तीन है। सबसे पहला आएगा हमारा सब्स्टिट्यूशन मेथड, सब्स्टिट्यूशन ट्यूशन मेथड। दूसरे नंबर पर आएगा एलिमिनेशन मेथड, एलिमिनेशन। और तीसरे नंबर पर जो पड़ेगा वो है cross multiplication, cross multiplication method. तो ये हमारे इस तरीके से हमें कुछ मेथड्स पढ़ने हैं। अब इनकी कुछ अलग-अलग कंडीशंस हैं, उन कंडीशंस को भी ध्यान से देखना। सबसे पहले हमें पढ़ना है, कुछ नए वर्ड्स मिलेंगे हमें कि कोई भी इक्वेशंस हैं a one x plus b one y plus c one is equal to zero and a two x plus b two y plus c two is equal to zero. कोई भी हमारे दो इक्वेशंस दे रखे हैं तो इनके आधार पर हम लोग को पहचान करनी है कि कुछ कौन-कौन सी line, which of the lines are intersecting lines, parallel lines और कोइंसिडेंट लाइंस। तो इनका आप लोग केवल कोफिशिएंट्स लेंगे। If A one upon A two is not equal to B one upon B two. अगर इनके कोफिशिएंट्स का रेशियो सेम नहीं आता है तो these lines are intersecting lines. कौन सी लाइन बोलेंगे इनको? Intersecting lines. अच्छा, इंटरसेक्टिंग का मीन्स तो आप वैसे सिंपल समझ रहे हैं, एक कोई लाइन ये है, ग्राफ ड्रॉ करेंगे और दूसरा हमने इस तरीके से ड्रॉ किया, तो ये कहीं ना कहीं इंटरसेक्ट करेंगे कहीं ना कहीं पॉइंट पर, और जिस पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगे वही इसका सॉल्यूशन होगा। नंबर वन। दूसरे नंबर पर आता है if A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. इसको बोलते हैं हम लोग कोइंसिडेंट लाइंस, कोइंसिडेंट लाइंस। अब कोइंसिडेंट का मतलब क्या है कि कोई भी पॉइंट लेंगे तो वो ओवरलैप करेंगे, सेम पॉइंट एक इक्वेशन से दूसरे से भी वही सेम पॉइंट मिलेंगे हम लोग को, इन्हें बोलते हैं हम कोइंसिडेंट लाइंस। तीसरे नंबर पर आता है हमारा if A one upon A two is equal to B one upon B two but not equal to C one upon C two, इन्हें बोलते हैं पैरेलल लाइंस, पैरेलल लाइंस। तो पैरेलल तो सिंपल समझते हैं कि अगर कहीं हम ग्राफ ड्रॉ कर रहे हैं, ये कार्टेशियन प्लेन होगा, इस पर हमने कोई भी एक लाइन का इस तरीके से ग्राफ ड्रॉ किया, दूसरा हमें इसी प्रकार से मिल रहा है, तो ये यानी which lines do not intersect anywhere, जो लाइंस कहीं भी इंटरसेक्ट नहीं करेंगी उन्हें पैरेलल लाइंस बोलेंगे, और जब ये इंटरसेक्ट ही नहीं करेंगे तो इसका कोई भी सॉल्यूशन पॉसिबल नहीं होगा। अब देखिए ये तो रहा हमारा लाइंस की इस कंडीशन के आधार पर। अब इन दोनों को मिलाकर के हम बोल देते हैं कंसिस्टेंट, इनको क्या बोल देते हैं? कंसिस्टेंट। और जो तीसरा बचा हुआ है इसको बोलते हैं इनकंसिस्टेंट, इनकंसिस्टेंट। अच्छा, ये कंसिस्टेंट और इनकंसिस्टेंट को अगर आप लोग अपनी भाषा में समझें तो इसका मीन्स है कि इनके हम सॉल्यूशन फाइंड कर सकते हैं और इनका सॉल्यूशन फाइंड नहीं कर सकते हैं, ये है हमारी इनकंसिस्टेंट। अभी एक प्रकार का इसमें क्राइटेरिया और शेष बचा हुआ है कि इसी के आधार पर हम लोग कैसे पहचान करेंगे कि ये लाइंस जो है हमारी क्या हैं। तो इक्वेशंस तो हमारे यही रहेंगे जो पहले हमने लिखे हुए हैं। अगर पहली कंडीशन ले रहे हैं A one upon A two is not equal to B one upon B two. अब इनके बाद पहुंच जाते हैं सॉल्यूशन पर। तो इसका जो सॉल्यूशन होगा इसे बोलेंगे हम यूनिक सॉल्यूशन, यूनिक सॉल्यूशन। इनका केवल और केवल एक ही सॉल्यूशन होगा। दूसरे नंबर पर आता है A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two. इसको बोलते हैं हम लोग infinitely many solution, infinitely many solution.
Many solution. इसके बाद तीसरा बचा हुआ है हमारे पास A one upon A two is equal to B one upon B two but not equal to C one upon C two. इनको बोलते हैं हम लोग नो सॉल्यूशन, नो सॉल्यूशन। वैसे मैं सिंपल आप देखें कि भाई जब उनके कोफिशिएंट्स का रेशियो सेम नहीं है, लास्ट वाले सेम नहीं आ रहे हैं, तो इसका मतलब लाइन पैरेलल लाइन होंगी और पैरेलल लाइन का कोई भी सॉल्यूशन नहीं होगा। इसके बाद में कुछ कंडीशंस ऐसी आएंगी, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे बोलेंगे कि क्या हमें A one upon A two equal आ रहा है तो B one C one upon C two क्या हमें चेक, चेक करना है। तो केवल और केवल अगर इस तरीके से आ रहा है, अगर पहले रेशियो सेम नहीं है तो तीसरे वाला हमें चेक ही नहीं करना है, चाहे भले वो सेम हो या ना हो। ठीक है, इसी तरीके से आप लोग इस टॉपिक जो हमने pair of linear equation से टू वेरिएबल्स यानी थर्ड चैप्टर कराया है, इंट्रोडक्शन इसका, इस इंट्रोडक्शन को ढंग से करें और अगर ये समझ आ गया अच्छी तरह से तो एक्सरसाइज आप लोगों के लिए उतनी ही आसान होगी। धन्यवाद।